Long run और short run क्या होता है? तो short run और long run पे बहुत टाइम तक कंफ्यूजन था, क्योंकि आज भी मैं आपसे पूछूं अलग-अलग बच्चों से कि short run क्या होता है, तो हो सकता है एक बच्चा आंसर दे कि एक दिन को short run कह सकते हैं, दूसरा बच्चा बोले एक साल को बोल सकते हैं, तीसरा बच्चा बोले तीन महीने को बोल सकते हैं, और एंड सो ऑन, कोई छह महीने बोलेगा, कोई चार महीने बोलेगा। तो इसकी कोई भी डेफिनेशन पे एक कंसेंसस नहीं आ रहा था। तो इकोनॉमिस्ट को लगा हमारा मोटिव क्या है, हमारा मोटिव production को देखना है, तो हम production को देखते देखते एक ऐसी डेफिनेशन बनाते हैं जिसको हम कहेंगे कि short run इससे डिफाइन हो गया। कैसे? Period in which output can be changed by changing only variable factors, but that too till variable factors को जब जब हम चेंज कर पाएंगे तो हम उसको short run कहेंगे। Long run में तो, पर short run में जो fixed फैक्टर्स होते हैं उसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं। तो बेसिकली इकोनॉमिस्ट ने यही बोला। पर variable फैक्टर्स क्या हर कितना चेंज कर सकते हैं? नहीं, उसको उसी एक्सटेंट तक चेंज कर सकते हैं जितनी fixed फैक्टर की कैपेसिटी है। अब फॉर एग्जाम्पल ऐसा मानिए fixed फैक्टर एक फैक्ट्री है। अब फैक्ट्री में ऑब्वियसली हम जितने ज्यादा वर्कर्स लगाएंगे उतना ज्यादा काम होने लगेगा, पर ऐसा नहीं कर सकते कि 10 बाय 10 का रूम है और उसमें हमने 100 वर्कर्स रख दिए और फिर भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अपना production बढ़ते ही जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है। इसीलिए variable factor short run में चेंज तो होते हैं, पर उसी एक्सटेंट तक जब तक fixed फैक्टर की कैपेसिटी यूटिलाइज हुई है। अगला है नॉट fixed टाइम स्पैन, जो हम बात कर रहे थे कि इस पे कंसेंसस नहीं आ रहा था, तो industry to industry, firm to firm ऐसे चेंज होते रहता था। पर अब ये जो डेफिनेशन दे दी है variable फैक्टर्स, तो variable फैक्टर्स उसी फर्म या उसी इंडस्ट्री के होंगे, तो उसको ये डिफाइन कर पाएगा। Third point is majorly demand determines price as supplies can not be changed much. इसका मतलब यह होता है कि variable फैक्टर्स सिर्फ क्योंकि हम variable फैक्टर्स चेंज कर पा रहे हैं तो एक एक्सटेंट तक ही सिर्फ हम अपनी सप्लाई चेंज कर पाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि हम सप्लाई अपनी बहुत बढ़ा सकते हैं। जो हम एक और एग्जाम्पल देख रहे थे कि किसी एनुअल फंक्शन में कपड़े की जरूरत पड़ी, तो ऐसा नहीं होगा कि मैं एडिशनल मशीनरी लगा दूंगा एक ऑर्डर के लिए कि कल एक किसी स्कूल को अपने एनुअल फंक्शन के लिए 500 कपड़े चाहिए थे, तो उस क्योंकि ये short run है तो मैं एक एक्सटेंट तक, हो सकता है मेरी दुकान में 250 रखे हों और 50 मेरे वेयर हाउस में और रखे हों, तो मैक्सिमम मैं उनको 300 सप्लाई कर पाऊंगा।
अब इसके अलावा long run क्या होता है, लॉन्ग टर्म या long run? Long run में क्योंकि ये long run है तो हम fixed और variable दोनों फैक्टर्स को चेंज कर पाएंगे। वही यहां पे लिखा हुआ है, period in which output can be changed by changing all the factors of production. अब कोई, कोई भी factors of production हम बढ़ाते सिर्फ, अ, अपनी प्रॉफिट बढ़ाने के लिए ही है। प्रॉफिट कैसे बढ़ाएंगे? अपना production बढ़ा के। तो आउटपुट बढ़ा के हम अपना production बढ़ाएंगे। अब long run में क्या-क्या चेंज हो सकता है? चेंज हो सकता है factory size, switching to new techniques of production, ये टेक्नोलॉजी हो गई कि हम अपनी टेक्नोलॉजी भी चेंज कर सकते हैं, परचेजिंग न्यू मशीनरी। अब अगर कोई मुझे बोले कि 10 साल बाद मुझे इतने स्पेसिफिक कपड़े चाहिए या इतने स्पेसिफिक कोई भी पेंसिल चाहिए, तो मैं मना नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे long run में उसकी कॉस्ट मैं रिकवर कर पाऊंगा। अब both demand and supply determines price, इसका मतलब यही है कि वहां पे क्योंकि हम सप्लाई चेंज नहीं कर पा रहे थे तो डिमांड डिटरमाइन कर रही थी, पर यहां क्योंकि हम सप्लाई अच्छी खासी चेंज कर सकते हैं तो हम प्राइस का डिटर्मिनेशन डिमांड कितनी हो रही है उस पे तो होगा ही, पर सप्लाई पे भी होगा। यही अब जो सिमिलर चीज जो पिछले, अ, स्लाइड में हमने समझी उसी का थोड़ा सा एक मॉडिफाइड वर्जन आगे हम पढ़ेंगे कि short run में production function में अब ये क्या है, लेबर, अ, और कैपिटल ये अपने हो गए इनपुट्स। अब लेबर और कैपिटल का हमें मेजरली एक ऐसा ऑप्टिमम रेशियो ढूंढना है जो जिससे हमें मैक्सिमम production मिल सके और अपनी कॉस्ट मिनिमम रहे। तो अब यहां पे short run में जैसे कैपिटल है, ये हो गया fixed फैक्टर, लेबर तो अपना हो गया variable फैक्टर। तो कैपिटल को हम यहां पे short, since it is a short run we are not able to change the capital in this one, पर लेबर तो हम डेफिनेटली अपना production बढ़ाने के लिए चेंज कर सकते हैं। तो यही लिखा हुआ है कि हर बार अपना कैपिटल, अपना production बढ़ाने के लिए हमारा रेशियो चेंज होता रहेगा। अब ये रेशियो को हम ऑप्टिमम देखेंगे कि फाइव इज टू टू ऑप्टिमम है, फाइव इज टू थ्री ऑप्टिमम है, फाइव इज टू वन ऑप्टिमम है या क्या, तो वो रेशियो पे हम सेट हो जाएंगे। सिमिलरली अगर long run की बात करें तो ये रेशियो सेम रहता है, tends to remain same at different levels of output. क्यों? क्योंकि 5 कैपिटल लगी, 10 लेबर है, पर और अगर अपन को लेबर बढ़ानी है एक सर्टेन लेवल के बाद तो हमें जरूरी है कैपिटल को भी बढ़ाना। जो हम बात कर रहे थे कि एक ही लैंड या एक ही फैक्ट्री पे बैठ के बहुत सारी चीजों को बदला नहीं जा सकता है।
यहां पे ratio one is to two, यहां पे भी ratio one is to two. आगे बढ़ाते जाएंगे तो ये हो गया 15, लेबर हो जाएगा 30, रेशियो हो जाएगा वापस one is to two. Long run में अपना रेशियो कांस्टेंट रहता है।